आपको करा देते हैं। मेरे साथ गौरव भाटिया हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता प्रवक्ता, सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट। मेरे साथ प्रोफेसर नवल किशोर है, rjd के नेता प्रवक्ता। सुनील यादव है मेरे साथ, samajwadi party के नेता प्रवक्ता, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ प्रियंका कक्कड़ है, आम आदमी पार्टी के नेता प्रवक्ता और उनकी मीडिया कोऑर्डिनेटर, आपका भी अभिनंदन है। और मेरे साथ आज की चर्चा में कई और दिग्गज मेहमान जुड़ेंगे, लेकिन गौरव भाटिया, sanjay singh को बेल मिल गई है, अब आप क्या कहिएगा?
अमीश जी, मैं तो वो कहूँगा जो दिल्ली की जनता कह रही है कि अरविंद केजरीवाल कट्टर बेईमान है, अरविंद केजरीवाल को बेल भी नहीं मिली, अरविंद केजरीवाल को पांच बार कोर्ट से झटका लगा है। और मैं ये कहूँगा कि आज ये साबित हो गया है कि देश में लोकतंत्र जिंदा है। जो ये लोग आरोप अनर्गल लगाते थे कि न्यायपालिका को एक व्यक्ति चला रहा है, लोकतंत्र मर गया है, ये तो इनके मुंह पे करारा तमाचा है।
जी।
इनको समझना चाहिए बेल में और एक्विटल में जब आप दोष से रहित हो जाते हैं बहुत फर्क है। बेल मिली है अभी, कोई ये नहीं है कि आज बाइज्जत उनको बरी कर दिया गया है। दूसरी बात आपको एक और समझनी होगी, ये बेल तब मिली है जो कानून की प्रोसीडिंग में कोर्ट ने सेक्शन 45 पीएमएलए एक्ट का हवाला दिया और हमारे देश का कानून पीएमएलए का ये कहता है कि बेल तभी दी जा सकती है जब कोर्ट ये कहे कि प्रथम दृष्टया कोई आरोप नहीं है, जिसके इंप्लीकेशंस जो है आगे ट्रायल पे चलते। तो जब ये बात सरकार के जो एएसजी है उनसे पूछी गई, उन्होंने बिल्कुल तटस्थता से इन ऑल फेयरनेस ये बात रखी कि नहीं, हम लोग इसे कस्टडी में कंटिन्यू रहे कोई लाभ नहीं मिलेगा, इसलिए हमें ऑब्जेक्शन नहीं है। तो सर्वोच्च न्यायालय ने बेल दे दी, लेकिन अभी ट्रायल बाकी है। आगे आगे देखिए कहीं ऐसा ना हो अरविंद केजरीवाल मनीष सिसोदिया की तरह चौदह महीने तक जेल में रहे।
नहीं, नहीं, आगे आगे आप तो गौरव, गौरव, गौरव भाटिया, अगला सवाल प्रियंका आप थोड़ा इंतजार करिएगा, प्रियंका आप थोड़ा इंतजार करिएगा, मेरा आगे सवाल यही है आपसे गौरव भाटिया, आपने हमेशा बोला आगे आगे देखिए होता है क्या, लेकिन आगे आगे आकर अगर sanjay singh को बेल मिल गई है, इसके मायने क्या है?
अमीश जी, आप एक पहलू देख रहे हैं पूरी जांच का, मैं आपको कई पहलू दिखा रहा हूं। मैंने बताया शराब घोटाले के किंगपिन अरविंद केजरीवाल, उनकी बेल नहीं हुई, पांच बार कोर्ट से झटका खाए हैं, पहला तथ्य। दूसरा पहलू तो यह भी है मनीष सिसोदिया की भी बेल चौदह महीने से नहीं हुई है। और पहलू यह भी है कि इसका मतलब sanjay singh की छह महीने के बाद बेल हो जाती है।
बिल्कुल आपकी बात, आपकी बा-, आपकी बात वाजिब है, लेकिन लोकतंत्र जो आज का हमारा पॉइंट था, जो आज का हमारा,
मनीष सिसोदिया तो बाहर निकलने ही नहीं वाले, इसका मतलब तो मुसीबत तो इनकी बढ़ गई है।
जो आज का हमारा पॉइंट था, जी जी, लो, जो हमारा आज का पॉइंट है, लोकतंत्र ता-, जेल में सरकार, लोकतंत्र तार तार, यानी एक सिटिंग सीएम जेल में है, क्या ये लोकतंत्र को तार तार करने वाली बात नहीं है?
ये बात आपसे विदेशी, ये बात आपसे बाहरी मुल्क भी पूछ रहे हैं, ये सवाल प्रश्न खड़ा होगा। गौरव, अब तक आवाज आ रही है मेरी?
हाँ, आप रिपीट करेंगे अमीश जी, आवाज कट रही थी।
मेरा सवाल यह है, मेरा सवाल यह है कि जेल में सरकार, अरविंद केजरीवाल जेल में है, क्या यह लोकतंत्र तार तार नहीं है?
हाँ
क्योंकि एक मुख्यमंत्री, एक सिटिंग सीएम को जेल भेज दिया गया है और इसके ऊपर आपसे विदेशी देशों ने भी सवाल पूछे हैं, पूछे कि नहीं पूछे?
अमीश जी, आपको मालूम है हमारे भारत में सबसे पहले हमारी जो संप्रभुता है उसका असूल क्या है? कौन बाहरी देश है जो हम पे सवाल उठा सकता है? भारत का लोकतंत्र सबसे मजबूत है।
जी।
और ये सवाल तब उठाए गए जब अरविंद केजरीवाल को न्यायालय से राहत नहीं मिली। तो क्या आप मानते हैं कि ये विदेशी ताकतें हमारी न्यायपालिका पे सवाल उठाने के लायक हैं?
ठीक है, ठीक है,
मैं तो नहीं मानता और मैं तो इसे गलत ठहराता हूं, जैसे सरकार ने अपने स्टेटमेंट में गलत ठहराया है, चाहे जर्मनी हो चाहे अमेरिका हो।
नहीं वो बात आपकी, बात आपकी सही है, लेकिन मेरा पॉइंट ये था, मेरा पॉइंट ये था कि ये इंटरनेशनल मुद्दा भी बन गया है, ये मेरा प्रश्न था। लेकिन बहरहाल आपने इसको जैसे अपने ढंग से जवाब दिया वो आपका जी, इसलिए इस, इसलिए इसलिए प्रियंका कक्कड़, प्रियंका कक्कड़ ईडी, ईडी से ईडी के, ईडी ने बेल का विरोध नहीं करा तो बेल मिल गई।
नहीं तो इंटरनेशनल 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 मुद्दा मैं बताता हूं एक लाइन में, एक लाइन में उत्तर।
अब उसी सुप्रीम कोर्ट ने बेल दी है और उसी सुप्रीम कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को बेल नहीं दी है। उसी ईडी ने बोला कि हाँ sanjay singh को जाने दीजिए, लेकिन अरविंद केजरीवाल किंगपिन है। कहिए क्या करिएगा?
सभी को नमस्ते अमीश जी। अमीश जी, इस मामले में तथाकथित शराब घोटाले में जो भाजपा के दफ्तर में लिखा गया और शायद हो सकता है भूमिका गौरव भाटिया की भी रही हो, क्योंकि इतना पुअर घोटाला है, पर इन्होंने जो कानून में संशोधन कर दिए थे 2018 में पीएमएलए के कानून में, मैं लगातार आपके चैनल पे आकर बता रही थी कि बेल हो ही नहीं सकती जब तक ईडी बेल पर आपत्ति ना करे। इन्होंने कानून ऐसा बना दिया। तभी छगन भुजबल के केस में जब ईडी ने केस में कोर्ट में कहा कि फाइलें खो गई, तब उनका केस बंद हुआ। शरत रेड्डी के केस में जब ईडी ने कोर्ट में कहा कि उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, शरत रेड्डी को कमर दर्द है, बेल पे जाने दे, तब बेल मिली। ऐसे ही राघवा रेड्डी के केस में जब भाजपा ने टिकट दे दी उनके पिता को, मंगुता रेड्डी को, टीडीपी से, तब ईडी को कोई आपत्ति नहीं हुई, तब उनको बेल मिली। ये दोनों सरकारी गवाह बने थे अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ। मैं आपको आश्वस्त करती हूँ, अरविंद केजरीवाल जी वो व्यक्ति बनेंगे जिनकी वजह से पीएमएलए कानून जिस जो संशोधन इन्होंने किए वो संशोधन अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किए जाएँगे।
आज sanjay singh जी देश में पहले ऐसे व्यक्ति हैं, पहले ऐसे नेता हैं, आम आदमी पार्टी के नेता हैं जो भाजपा ज्वाइन किए बिना साफ हो गए। जो जो ईडी को लगातार फटकार पड़ी आज कोर्ट में, I hope आपने देखा हो, I hope आपके दर्शकों ने देखा हो कैसे ये पूरी भूमिका रची गई। 500 हम पे रेडे हो गई, चवन्नी की रिकवरी नहीं हुई और हमें लगातार प्रताड़ित किया गया। पीएमएलए के कानून में बेल मिलना ही बहुत बड़ी बात होती है।
लेकिन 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 अब अब लेकिन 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 प्रियंका कक्कड़, जो मैंने गौरव भाटिया से सवाल पूछा, देखिए पॉइंट यह है कि आप भी, वो भी अपनी सुविधा के अनुसार बोलते हैं और आप भी अपनी सुविधा के अनुसार बोलती है। मैं ये सुविधा के अनुसार आपकी पार्टी भी बोलती है। लोकतंत्र तब तक जीवित, तब तक जीवित नहीं था जब तक sanjay singh को बेल में, बेल नहीं मिली थी। congress पार्टी के खाते कोई फ्रीज नहीं हुए थे, बिल्कुल फ्रीज नहीं हुए थे।
मैं आपको,
गलत बयानी करी congress पार्टी ने और, और सुप्रीम कोर्ट और, और कोर्ट ने राहत दे दी congress पार्टी को उस, उस मामले के अंदर, तब लोकतंत्र ठीक हो गया।
मैं आपको समझाती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ,
मेरा पॉइंट ये है, मेरा पॉइंट ये है कि हमारे मन का हो तो हमें अच्छा लगेगा और मन का ना हो तो फिर वो लोकतंत्र खराब हो जाता है।
मैं नहीं नहीं
तो ये तो दो धारी तलवार है ना मैडम।
नहीं नहीं मैं आपको समझाती हूँ, नहीं नहीं मैं आपको समझाती हूँ अमीश जी कैसे।
जी जी, नहीं इसमें समझाएँगी क्या? ये तो सामने ही देख रहा हूं ना मैं।
देखिए लगातार लगातार अब देखिए ना, सुनिए ना, मैं समझा देती हूँ, शायद आपको दर्शकों को समझ आ जाएगा, दर्शकों को तो आ जाएगा।
जी
देखिए लगातार गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर चुनी हुई सरकारों के फंड्स रोकते हैं, ये लोकतंत्र की हत्या है। लगातार इनके गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर जन कल्याण सुविधाओं की जो फाइलें होती हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट पास करती है, उनके ऊपर बैठ जाते हैं और हमें सुप्रीम कोर्ट जाके वो करवाना पड़ता है।
जी जी,
ये लोकतंत्र की हत्या है। लोकतंत्र की हत्या है कि ईडी को उन-, इन्होंने उघाई डिपार्टमेंट बना लिया है अपना, जो एक्सटोर्शन करती है इनके कहने पे, जैसे शरत
ये बड़ा आरोप है
मैं
रेड्डी के केस
आपका।
उत्तर दे
जवाब
में हुआ जब
दूं अब अभी जी।
जवाब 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 लेना पड़ेगा।
60 करोड़ पहुँच गए भाजपा को।
ओके, एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, मैं उस बड़ी खबर के ऊपर भी जाऊँगा, लेकिन गौरव भाटिया, ED is equal to जिसे कहते हैं, जो बयान करा कि उगाही करने का डिपार्टमेंट हो गया है, वो एक्सटॉर्शन रैकेट चला रही है ईडी। आम आदमी पार्टी की सीनियर लीडर ये बात कह रही है, सीनियर प्रवक्ता ये बात कह रही है।
देखिए, जो जेल से
गौरव रिप्लाई,
जेल से जेल से जो सरकार चला के शराब का धंधा चलाते हैं, वो यहाँ पे ज्ञान बांट रहे हैं। मैं तो इनसे ये पूछना चाहता हूँ, देखिए दोगलापन देखिए अरविंद kejriwal का, बीच में ना बोले अमित जी, शांत कराइए।
गुजरात में संजय सरोज को क्यों लिया आपने? सॉरी, भगवती प्रसाद जायसवाल,
जैसे ही इनके मुँह पे ऐसी कोई बात आए आपकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है, इन्हें चुप कराया करिए,
भगवती प्रसाद जायसवाल का भी उत्तर दे दें।
ए, ए, एक एक करके, एक एक करके 40 सेकंड गौरव भाटिया बोल ले।
इन्हें चुप कराइए पहले। पूरी चर्चा में सबसे कमजोर कड़ी रहती है ये रोज रात में।
चुप तो आज आपको होना पड़ा है सुप्रीम कोर्ट ने जो किया आपके साथ।
प्रियंका जी मेरा निवेदन स्वीकार करें। गौरव भाटिया 40 सेकंड मेक your point.
हाँ देखिए, सबसे पहले तो जेल से सरकार चला रहे हैं, ये वो अरविंद केजरीवाल हैं जो नैतिकता की बात करते थे, भ्रष्टाचार को समाप्त करने की बात करते थे। गजब के दोगले हैं ये तो। दूसरी बात, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन से तो इस्तीफा लिया, अरविंद केजरीवाल से आज दिल्ली की जनता ये पूछ रही है, भाई आप अपना इस्तीफा क्यों नहीं दे रहे? इसका मतलब किंगपिन ने अपने ही लोगों को फंसा के सुनीता केजरीवाल का रास्ता खोल दिया है। और तीसरी बात, आज आतिशी मार्लेना प्रेस वार्ता करती हैं, फिर से वही पुरानी कहानी, ओ नानी ये क्या हो गया। मैं जानना चाहता हूं पुलिस में क्यों नहीं जाती? बताएं कि किसका फोन आया था, तुरंत कंप्लेंट कराएं या न्यायालय चली जाएं।
ठीक है, पॉइंट है आपकी बात के अंदर। जी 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 ठीक है, ठीक है।
भाई पुलिस पे आपको विश्वास नहीं है, आप न्यायालय जाओ, लेकिन ये क्यों?